उसके भाव हैं आखिर भारत को इसी दिन की तो प्रतिक्सा थी भाव बिभोर कर देने वाली इस दिन की प्रतिक्सा में लगभग पांच सताब्दी बतीत हो गई दर्जनों पीडियां अधुरी कामला लिए इस धराधाम से साकेत धाम में लीन हो गई किन्तों प्रतिक्सा और संघर्स का करम सतच जारी रहा सिराम जनभू में संभूत विश्व में पहला ऐसा नूठा प्रकंडर होगा जिसमें किसी राष्ट के बहुत संक्यक समाज ने अपने अराध्य के जनमस्थली पर मंदिर निर्मान के ले इतने वर्सों तक और इतने अस्तरों पर लड़ाई लड़ी हो संतों, सन्यासियों, पुजारियों, नागाओं, निहंगों, बुद्धी जीवियों, राजनेताओं, जन्जातियों, सहीद समाज के हर वर्गने, जाति पाति, विचार दर्सन, उपासना पद्धति से उपर उठकर के, रामकाज के लिए स्वयम को सर्ग किया, अंततह वासुप आउसर आ ही गया, जब कोटी कोटी, आस्तावानों के त्याग और तब को पूर्टा प्राप्त हो रही है, आज आत्मा प्रफुलित है, इस बात से, कि मंदिर वही बना है, जहां बनाने का संकल्प लिया था, संकल्प और साधना की सिद्धि के लिए, हमारी प्रतिक्सा की, इस समाप्ति के लिए, और संकल्प की पूर्टा के लिए, आधनिये प्रधान मंत्री से नरेंद्र मोधी जी का हिरदै से आभार और अविनंदन, माने प्रधान मंत्री जी, 2014, मैं आपके आगमन के साथ ही भारतिय जन्मानस कह उठा था, कि मोरे जिय भरोस दिड़ सोई, मिलही राम सगुन सुब होई, कि अभी गर्वग्रे में बैदिक विदी स्मिधान से राम लला के बाल विग्रह के प्राण प्रतिष्टा को हम सब सब साक्सी बने हैं, और लौकिक छवी है हमारे प्रभु की, बिलकुल वेसे ही जैसे तुलसी दास जी ने कहा,